यही इनफ है चाइना की बोलती बंद करने के लिए।
चाइना को उसी की भाषा में सबक सिखाने का काम किया है।
जो फायर्स फाइटिंग है, जो वॉर है, उसके अंदर चाइना जो है वो नहीं गया।
और ये हाइपरसोनिक जो व्हीकल है,
तो मैं I am sorry, I just don't understand.
हैं कि ये हथियार दिल्ली से यूरोप हो, अफ्रीका हो, मिडल ईस्ट हो, चीन हो, कहीं भी किसी भी शहर में वहां तक सिर्फ 14 मिनट में पहुंच सकता है।
लिहाजा उसके फौजियों के पास फौजी ट्रेनिंग ही नहीं है।
ये दुनिया में बनी आज तक की किसी भी क्रूड या बैलिस्टिक मिसाइल से से भी ज्यादा तेज है।
उसके ऑफिसरों के पास स्ट्रेटजी प्लानिंग की सलाहियत ही नहीं है।
ये उन चाइना वालों ने शरारत करी, आपको मालूम है हमारे लोग भी कोई कम नहीं है।
इंडिया का जो ऊपर जाने का ना, उधर देखे ना कि वो डेमोक्रेसी है, आज तक कोई फौजी हुक्मरान नहीं आया।
ने यहाँ पे छेड़ना शुरू कर दिया, क्योंकि भारत को तो परेशान करा चाइना ने। अब भारत कहेगा ठीक है, अब तुम फंसते हो तो हम भी तुम्हें जरा मजा चखाते हैं।
क्या चाइना को शिकस्त हो गई है और सी पैक वाइंड अप होने जा रहा है?
भी हिम्मत की दाद देता हूं मैं मोदी जी की।
तो हिमालय में हिमालय में पूरा लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे भारत इनग्रेस करे।
एयरफोर्स की बात करूं, इंडिया की एयरफोर्स इंडिविजुअली तीसरे नंबर पे है, चाइना की चौथे नंबर पे है इंडिविजुअली। जो एयरफोर्स की रैंकिंग आती है, चाइना की जो इंडिया की रैंकिंग है एयरफोर्स की, चाइना से बेहतर है।
और ये हाइपरसोनिक जो व्हीकल है, ये दुनिया में बनी आज तक की किसी भी क्रूड या बैलिस्टिक मिसाइल से से भी ज्यादा तेज है और अपनी फ्लाइट के आखिरी सेकंड तक ये अपना रास्ता बदल भी सकता है। इसकी इसी खूबी के चलते हुए कोई भी अर्ली वार्निंग जो रडार सिस्टम होते हैं वो इसे पकड़ ही नहीं सकता और ये उनकी नज़र से बचकर ओझल होकर ये अपना काम भी कर देता है, उनको पता भी नहीं लगेगा और ये काम करके वापस भी आ जाएगा। वापस तो नहीं आएगा, काम कर देगा। अब आप सोच के देखिए, इसके खतरे का आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि ये हथियार दिल्ली से यूरोप हो, अफ्रीका हो, मिडल ईस्ट हो, चीन हो, कहीं भी किसी भी शहर में वहां तक सिर्फ 14 मिनट में पहुंच सकता है। भारत से अगर हमने शंघाई या बीजिंग तक जाना है, 14 मिनट में हम पहुंच सकते हैं और वहां जाकर जो ये तबाही करेगा उसका मैं अब बता नहीं सकता क्योंकि मैं बैठा ही चीन में हूँ। चलिए हम ये कह लेते हैं कि अगर पाकिस्तान तक पहुंचना है तो हम शायद एक मिनट में वहां पहुंच जाएंगे और वहां पर करके काम तमाम कर देंगे। That means शाम को सात बजे हमने काम शुरू करना है और आठ बजे मोदी जी टीवी के ऊपर आएंगे और बोलेंगे भाइयों बहनों, एक था पाकिस्तान। एक प्राइवेट कंपनी है H T N P industries private limited, उन्होंने एक कारनामा करके दिया कि एक ऐसा घातक हथियार बनाया है जो पूरी दुनिया के डिफेंस एक्सपर्ट्स सारे सदमे में आ गए हैं, ये कैसे हो गया। और हमारा पाकिस्तान और चीन दोनों बोल रहे हैं हाय अल्लाह, अब हमारा क्या होगा। पहले ऐसे आविष्कार भारत में क्यों नहीं होते थे? क्या ये लोग अचानक से खेतों में उगने शुरू हो गए हैं कि जब देखो हर रोज एक नई नई खबर आ जाती है कि भारत ने ये आविष्कार कर दिया, वो आविष्कार कर दिया? या कोई और रीजन है कि क्या ऐसा कुछ मोदी जी ने कोई जादू की छड़ी घुमाई है कि उन्होंने एक बोला एक बार कि भाई मुझे ड्रोन भारत में ही बनाने हैं, मुझे बाहर से इंपोर्ट नहीं करने, आपको पूरा इकोसिस्टम मैं देने को तैयार हूं, आप यहां पर ड्रोन बनाने शुरू कीजिए। और दोस्तों छह महीने के बीच 54 प्रोटोटाइप्स, प्रोटोटाइप मतलब कि सैंपल बनकर भी बाहर आ गए थे, सिर्फ ड्राइंग नहीं आई थी।
यहां पे छेड़ना शुरू कर दिया, क्योंकि भारत को तो परेशान करा चाइना ने। अब भारत कहेगा ठीक है अब तुम फंसते हो तो हम भी तुम्हें जरा मजा चखाते हैं। तो हिमालय में, हिमालय में पूरा लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे भारत इनग्रेस करे। मैं एक आइडिया दे रहा हूं आपको, मैं ये नहीं कह रहा ऐसा होगा, ये एक आइडिया दे रहा हूं आपको कि भारत अंदर चला जाए चीन की भूमि में और यहां पे इंडियन नेवी इनके जो शिप्स हैं जो इनके ट्रेड करते हैं, ये मलाका स्ट्रेट वाली जो फौज है ना पूरी इनकी आती है, बड़े बड़े कंटेनर, माइक्रोवेव और ये सब करके, और जो वेस्ट भेजते हैं और पूरी दुनिया में भेजते हैं। क्यों microwave? Even even cars, even motorcycles, even even washing machines and हर किस्म का इलेक्ट्रॉनिक जो जहाज से जाता है वो उसको हैरस और डिसरप्ट करना शुरू करते हैं। चाइना को बहुत दिक्कत हो जाएगी। अब ये चाइना सोच रहा है कि यार इनको हम करें कि ना करें, क्या करें, किस तरीके से इनको मैनेज करें और किस तरीके से हम ताइवान पे नकेल कर सकते हैं। अच्छा, बड़ी बड़ी बातें तो कर दी चीन ने, चीन ने बहुत टॉप क्लास की बातें कर दी कि भाई साहब ऐसा है।
फोर्स की बात करूं, इंडिया की एयरफोर्स इंडिविजुअली तीसरे नंबर पे है, चाइना की चौथे नंबर पे है इंडिविजुअली, जो एयरफोर्स की रैंकिंग आती है।
अच्छा। हम्म।
चाइना की जो इंडिया की रैंकिंग है एयरफोर्स की, चाइना से बेहतर है।
हम्म।
वही बात है सर, लॉजिस्टिक्स, जैसे आर्मी में लॉजिस्टिक्स होती है, नेवी में, एयरफोर्स में भी तो लॉजिस्टिक्स होती है। आपके रिफ्यूलर्स होते हैं, आपके ट्रांसपोर्ट के क्राफ्ट्स होते हैं, आपके एवॉक्स होते हैं, आपके सर्वेलेंसेस होते हैं, आपके ड्रोन्स होते हैं, ठीक है।
हम्म।
चाइना के पास 2000 जेट जरूर होंगे, पर उन 2000 जेट को सपोर्ट देने जितना उनके पास, उनका आधा भी उनके पास सपोर्ट फ्लीट नहीं है। उसका 50% भी उनके पास रिफ्यूलर्स, ट्रांसपोर्टर्स, उनके पास एवॉक्स, सर्वेलेंस ये नहीं है उनके पास। और बात रही मिलिट्री सैटेलाइट्स की, तो चाइना की है, इंडिया की भी है, ज्यादा फर्क नहीं है दोनों में। इंडिया ने अनाउंस कर दिया 50 हम और छोड़ रहे हैं अगले 5 साल में, तो चाइना से तो ज्यादा ही हो जाएंगी मिलिट्री सैटेलाइट्स इंडिया की अगले 5 साल में।
बिल्कुल।
बात रही मिसाइल डिफेंस सिस्टम्स की, डिफेंस सिस्टम की तो क्या ही बात करना, वो ब्रह्मोस आपने देख लिया ना, H Q nine, H Q seven लगे हुए थे आपके पंजाब के बॉर्डर पे, ब्रह्मोस आ गया।
वो तैयारा नया बनाया है, ये हम आपको दो स्क्वाड्रन भिजवा रहे हैं, ज़रा इसको चलाएं, इधर उधर देखें, उड़ाएं कि कैसा चलता है ये। आप अगर देखें तो एक मतलब चाइना की फौज जो है वो अब तक उसका जिसके साथ सबसे बड़ी टेंशन है इंडिया के साथ, वहाँ पे फौजी के पास राइफल ही नहीं है, वो डंडों से लड़ रहा है, मुक्कों से लड़ रहा है, ठीक है। इंडिया और चाइना के बॉर्डर के ऊपर बंदूक नहीं है, तोप नहीं चलेगी, ना गोला बजेगा, फौजी एक दूसरे को धक्के दे दे के एक दूसरे के इलाके में छोड़ के आएंगे, अजीब सा तमाशा लगा हुआ है। तो जो फायर्स फाइटिंग है, जो वॉर है, उसके अंदर चाइना जो है वो नहीं गया, लिहाजा उसके फौजियों के पास फौजी ट्रेनिंग ही नहीं है, उसके ऑफिसरों के पास स्ट्रेटजी प्लानिंग की सलाहियत ही नहीं है। कभी वैसे चेक ना हो जाए ये कहीं पे, इसलिए वो चेक नहीं होने देता, थ्रेट श्रेट करके है कम चलाई रखता है। चाइना जो है वो डिफ़ॉल्ट करते हुए देखता रहा है श्रीलंका को, उसने उसको थोड़ा सा लोन रीशेड्यूल कर दिए उसके, लेकिन इसके अलावा उसको वो भी शर्त लगी आईएमएफ की कि पहले चाइना से लोन लोन रीशेड्यूल करवाएं तो फिर चाइना ने किए, ठीक है, लेकिन उसने उसको डिफ़ॉल्ट से नहीं बचाया, तमाशा देखता रहा है चाइना, ठीक। एक ऐसी कुव्वत जो अपने दोस्तों को रेस्क्यू नहीं कर सकती या मुसीबत के वक्त उनके पास नहीं जा सकती, क्या वो कुव्वत जो है एक ग्लोबल या इलाकाई कुव्वत कहलाने की या बनने की सलाहियत रखती है या हकदार है? एक ऐसी फ़ौज, चाइना की फ़ौज बहुत बड़ी है लेकिन लाइव कॉन्फ्लिक्ट के अंदर कभी नहीं गई। उनको अपनी बंदूकें शंदूकें चेक करनी हो तो ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ कि अच्छा यार बंदूक ਚਲਾਈ ਦੀ ਕਿਵੇਂ ਮੈਂ ਬਣਾ ਤੇ ਅਸੀਂ बैठे हैं, बना तो हमने ली है लेकिन चलाएं कैसे?